आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
आगरा में नगर निगम द्वारा खोदी जा रही सीवर लाइन खुदाई के दौरान हुई लापरवाही के चलते एक परिवार को बेघर कर दिया। मामला थाना जगदीशपुरा क्षेत्र के बोदला नई आबादी का है, जहां सीवर लाइन के लिए खोदे गए गड्ढे को महीनों गुजर जाने के बाद भी नगर निगम के अधिकारियों द्वारा उसे बंद नहीं कराया गया। आगरा में नगर निगम द्वारा खोदी जा रही सीवर लाइन खुदाई के दौरान हुई लापरवाही के चलते एक परिवार को बेघर कर दिया। मामला थाना जगदीशपुरा क्षेत्र के बोदला नई आबादी का है, जहां सीवर लाइन के खोदे गए गड्ढे को महीनों गुजर जाने के बाद भी नगर निगम के अधिकारियों द्वारा उसे बंद नहीं कराया गया, जिसके चलते मकान की नींव तक हिल गई और मकान गिरासू स्थिति में आ गया है। क्षेत्रीय निवासी मंजू देवी का कहना है कि क्षेत्र में डाली गई सीवर लाइन के दौरान खोदे गए गड्ढों में महीनों तक बरसात होने के बाद भी उसे नहीं बंद किया गया, जिसकी वजह से पानी भरता रहा, जिसके चलते मकान में दरारें आ गईं।
ये मकान मतलब जो सिविल लाइन की वजह से जो टूट गया है, इसमें नाली की वजह से धीरे धीरे पानी मरता रहा है, तो उसमें नाली ने जगह बना ली तो उस मकान में चटक आ गई है और सारा मकान गिरासू हो रहा है इसका। और बिज्जू की बहू सीमा का और पप्पू पप्पू का और माया मतलब पत्नी माया, इनका मकान मरासू और मतलब जे रहने के लिए जगह नहीं है इधर उधर मतलब जी न नगर निगम में गए थे, कुछ विधायक से भी गए और कुछ नेता लोग वगैरह भी आए थे, पर देख कर ले गए, अभी कुछ हुआ नहीं है सर।
ऐसे में ताजनगरी में हो रही सीवर लाइन की खुदाई लोगों के लिए मुसीबत बनती जा रही है। बोदला क्षेत्र के पुरानी आबादी में खुदाई के चलते कई मकानों की नींव तक हिल गई है और मकानों में दरारें भी आ गई हैं। ऐसे में संबंधित अधिकारियों की लापरवाही के चलते पुरानी आबादी बोदला निवासी रामनारायण के परिवार को बेघर कर दिया है। मकान कभी भी गिर सकता है। ऐसे में क्षेत्र में सीवर की हुई खुदाई के दौरान संबंधित अधिकारी और कर्मचारियों की लापरवाही साफ देखने को मिल रही है, जिसके चलते क्षेत्रीय लोग दहशत में जी रहे हैं।
सर ये सीवर की वजह से मतलब घर पूरा टूट वूट गया है, पूरा एक तरफ जा रहा है, झुका जा रहा है और बहुत सारी प्रॉब्लम हो रही है। हम भी मतलब बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं रहने।
अभी आप कहाँ रह रहे हैं?
अभी तो हम इधर उधर कहीं रह रहे हैं, कभी अम्मा के घर रह लेते हैं, कभी बुआ जी के घर रह लेते हैं, कोई रहने की व्यवस्था नहीं बन पा रही है हमारी। नगर निगम में भी एप्लीकेशन डाली हमने, कुछ नेताएं भी आए थे यहाँ पर देखने के लिए और हमारे जो पार्षद हैं उनसे भी हमने कुछ कहा था, लेकिन वो भी अभी तक उनका भी कोई जवाब नहीं आया।
अभी आप क्या चाहते हैं?
अभी हम ये चाहते हैं कि हमारे रहने की फ़िलहाल कोई व्यवस्था की जाए और इसका कुछ निवारण किया जाए।
ऐसे में कुछ दिन पूर्व थाना मंटोला क्षेत्र के ढोलीखार मोहल्ले में हुई घटना, बच्चे सहित एक ही परिवार के तीन लोगों की मौत हो गई। उसके बाद भी नगर निगम के अधिकारियों की नींद खुलने का नाम नहीं ले रही है। ऐसे में अधिकारी एक और बड़े हादसे का इंतजार करते हुए नजर आ रहे हैं। Gopal Sharma, Sea News Agra.